अप्रेट करना है तो गाइस जो आप देख रहे हैं यह एक बेसिक सा मार्गेट वाला स्पीकर है मगर क्या आप चांदते हैं कि यह बनता कैसी है इसे बनना बहुत ही असान है तो आज की वीडियो में मैं आपको एक स्पीकर बनाना सिखाऊंगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं एक स्पीकर बनाने के लिए आपको चाहिए हो मैगनेट और इंसुलेटर कॉपर वायर के इसे मैंने डेसी मोटर के अंदर से निकाल रखा है और एक पेपर की साथ बस इन टीन चीजों के मदद से हमें एक स्पीकर बनाएंगे सबसे पहले एक छोटे से पेपर कुपीस को कट कर लीजिए कट करने के बाद इस छोटे वाले मैंगनेट के सिप में इसको रूल कर लीजिए रूल करने के बाद इसको किसी गब के मदद से चिपका देजिए और यह जो एक स्ट्राइपीस है इसे कट कर लीजिए और इस मैगनेट को बाहर निकाल लेजिए अब इस पेपर पी हमें पॉपर वायर की कोई लपेते हैं तो इसके लिए बीवीसी पाइप के मदद से इसके अंदर पेपर को फिक्स करके मैं इसके उपर वायर की रिवाइनिक कर रहा हूं इसको मैंने सौ बर इसको रिवाइनिक किया है आप जितना चाहिए उतना कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे कि दिवाइनिक थोड़ी से नहीं होनी चाहिए वरना आपको स्पीकर वह बहुत कम साउन करेंगा मैंगनेट से लेंगे और छोटे वाले मैंगनेट को किस चीज की मदद से इसके अंदर फिक्स कर देंगे और इसको फैवी क्लिक से चिपका देंगे ताकि ये पूरे तरह से चिपक जाए अब हम इस कॉइल को फिक्स करने के लिए एक बेस को बढ़ाई के लिए मैं कॉपी का उपर वह इससा इसमान कर रहा हूँ इसको फिर मैंगनेट के साइज का कट कर लिखाँ कट करने के बाद इसके बीच में भी हम बनाएं इस कॉइल को फिक्स करने के लिए कर देख सकते हैं इसमें मेजर हाथ बेस इसके हूल को और बड़ा कर दे रहा हूं कि अगर इसके किनारी की नारेशनी स्कोप फ़ड़ा इस तरीके से कट कर लेगी है कट करने से होगा यह कि यह किनारे किनारे से इस तरीके से फिक्स हो जाएगा अब इस कोईल को इसके अंदर और मैगनेट के अंदर फिक्स कर देजिए और इसको किसी फैविक कोल या फिर फैविक वेक के मदद से चिपका देजिए अब चाह थिए तो इसका यूज नहीं क्या सकते के यह बस काईल को फिक्स करदे के लिए है अगर आप इसका यूज नहीं करेंगे तो कॉछ आप निकाल को सकते यह चार्ण यूज़ कर लेते हैं तो आप इसको कॉयल को डिकालने के लिए आपको इसको भी नहीं करना करेगा अंत यह आपका इसकी कर तयार है घर अब आप इसका इसी तरह यूज़ करेंगे तो इसकी सांट इंगर शोड जो आएगे कि इसके साउंड अमे परणाने के लिए इस पीपर को कट कर लिए को ऑर हम बीच में, इसे हम शल्ango में अब फिर भर इकोल या, इस तरी कोल लम लगा लेंगे और इसको स्पायलंा जाएक इसाWhen चिफ कहा दक आएगे और यह जो एक्स्ट्रा पीस बचलाय में लुका इसको कट करेंगे अब इस पेपर को उपर से राउंड सेट में कट कर लिजिए ताकि यह दिए में थोड़ा अच्छा लोगी आप चाहिए इसको इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं बिना कट लिए और यह पेपर हमारा कुछ इस तरह से इसमें लगेगा तो इसको हम फैविक वोल के मदद से चिपका देंगे इसे में अब यह हमारा लाउड स्पिकर लाउंस आउट करने के लिए त्यार है पूरी तरह से शूखने के पाद इसकी टेस्टिंग करने से पहले इसके वायर के उपर के इंसुलेशन को हटा देजिए अब इसकी टेस्टिंग करके दिखा देता हूं कि यह कैसा साउंड करता है कोई को फिक्स करने वाना मैंने निकाल दिया है ताकि जब चाहें तब मैं इसे निकाल सकता हूं अब चलिए जो आप रम्पूति के इसको स्टार्ट कर लेके तो अब मैं इसमें आप कूकानी बजाते दिखा देता हूं कर दो कर दो मैं वे अधर सब्सक्राइब को फूल कर देता हूं इसको प्ल कर देता हूं और अदिक आूंड कर देता हूं कि अधिकी है इसके वान ना कि पर देता हूं यह सब्सक्राइब काफी अच्छा सांड कर रहा है यह सांडरी काफी लाइब है अष्ण बात्त काफी लाइब कर समसेग बेहले काफी आपके मेरे में एक सेझ बेहले कारणी अपका इता है यह प्लिजिक पॉल रहन जाए पिंस की एट बेस करना है प्लोग करना है आप जात वीड्या पसंगान यो कि वीडियो का लाइक पर वाग पर शाम है प्लोग कर दो रहना